चंदेश्वर, कपिलेश्वर तथा नलेश्वर की महिमा। महादेव जी कहते हैं, पार्वती, आशापुर विघ्नराज के स्थान से दक्षिण एवं नैऋत्य कोण में थोड़ी ही दूर पर एक पापहारक चंद्रेश लिंग है। वहीं अमृत कुंड और कुलकुंड भी हैं। जो उन कुंडों में स्नान करके चंदेश्वर की पूजा करेगा, वह सहस्त्र वर्षों तक तपस्या करने का फल पाएगा। वहीं चंद्र तड़ाग है, जिसका विस्तार सोलह धनुष का है। वहाँ से परम उत्तम कपिलेश्वर लिंग का दर्शन करने के लिए जाएँ। वह स्थान शशिभूषण से पूर्व, कोटि तीर्थ से पश्चिम, जरदगव से दक्षिण तथा समुद्र से उत्तर है। यह कपिल क्षेत्र पुण्यहीन पुरुषों के लिए दुर्लभ है। पूर्व काल में महर्षि कपिल ने वहाँ महेश्वर की स्थापना करके दस हज़ार वर्षों से अधिक काल तक बड़ी भारी तपस्या की थी। उनके द्वारा वहाँ कपिलधारा नाम की दिव्य महानदी लाई गई है। समुद्र में आज भी उसका दर्शन होता है। जो कपिला नदी में नहाकर कपिला गाय का दान करता है, वह कोटि गोदान के फल का भागी होता है। यह सभी पापों का एकमात्र प्रायश्चित बताया गया है। भादो मास के कृष्ण पक्ष में षष्ठी तिथि को यदि मंगलवार, रोहिणी नक्षत्र तथा व्यतिपात योग हो तो वह कपिला षष्ठी कही जाती है। उस दिन कपिल क्षेत्र में, अर्क स्थल में तथा शुभ कपिला संगम में मिट्टी और तिलों के द्वारा स्नान करके संध्या वंदन एवं जप के पश्चात मनुष्य रक्त चंदन मिश्रित जल एवं कनेर के फूल से भगवान सूर्य को अर्घ्य दे। अर्घ्य का मंत्र इस प्रकार है। त्रिलोकीनाथ भगवान सूर्य को नमस्कार है। तीनों लोकों को प्रकाशित करने वाले तेजोरश में आपको नमस्कार है। बार बार नमस्कार है। यह अर्घ्य ग्रहण कीजिए। तत्पश्चात सूर्यदेव की परिक्रमा करके कपिलेश्वर जी की पूजा करें। कपिलेश्वर से ईशान तथा उत्तर दिशा में जरदगव के द्वारा स्थापित जरदगवेश्वर लिंग है। वहीं देवनदी अंशुमति बहती है। उसमें विधिपूर्वक स्नान करके जो पिंडदान देता है, वह सौ कोटि से भी अधिक वर्षों तक पितरों को तृप्त रखता है। चंदन, पुष्प, पंचामृत तथा गुग्गुल की धूप से जरद गवेश्वर की पूजा करनी चाहिए। उन्हें दंडवत प्रणाम तथा उनकी स्तुति भी करनी चाहिए। उनके समीप नाना प्रकार के भक्ष्य भोज्य पदार्थों द्वारा ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। वहाँ एक ब्राह्मण को भोजन कराने से कोटि ब्राह्मण भोजन कराने का पुण्य होता है।
जरदगव से पूर्व दिशा में 180 धनुष की दूरी पर हाटकेश्वर लिंग है। वहीं दमयंती के पति राजा नल ने नलेश्वर शिव की स्थापना की है। उसका दर्शन और विधिपूर्वक पूजन करके मनुष्य कली दोष से छुटकारा पाता और युद्ध में विजयी होता है।